हेलो स्टूडेंट्स फिर से आप लोगों का मेरे क्लास में स्वागत है। जैसा कि फिर से आज पेपर नॉलेज एंड करिकुलम से जो टॉपिक है हम लोग का प्रोसेस ऑफ knowing के तहत हम लोग आज David ausubel के बारे में पढ़ रहे हैं। तो सबसे पहले तो ausubel के बारे में हम लोग उनके जो लाइफ स्केच है उसके बारे में कोई जानकारी हासिल करते हैं। उनका जन्म जो हुआ था वो 25 अक्टूबर 1918 ईस्वी को हुआ था और उनकी जो मृत्यु हुई थी वो 9 जुलाई 2008 ईस्वी को। जैसा कि उनके बारे में और आगे हम लोग जानने का प्रयास करते हैं, वो एक अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट और एक शिक्षक हुआ करते थे और वो जीन पियाजे के शिक्षण से प्रभावित थे और उनके जो शिक्षा दीक्षा हुई थी वो उनका जो स्नातक हुआ था वो 1939 ईस्वी में उन्होंने स्नातक की शिक्षा प्राप्त की थी। इसके बाद उन्होंने पीएचडी की शिक्षा 1950 ईस्वी में प्राप्त की। तो जैसा कि उनका जो सिद्धांत था वो मॉडर्न कॉग्निटिव थ्योरी के नाम से जाना जाता है। तो David ausubel के सीखने के सिद्धांत को हम लोग आधुनिक संज्ञानात्मक सिद्धांत भी कहते हैं, क्योंकि सीखते समय व्यक्ति में क्या परिवर्तन आते हैं इसका वर्णन किया जाता है। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, यह सिद्धांत कक्षा में किए जाने वाले शिक्षण तथा शाब्दिक सामग्री के सार्थक एवं अर्थपूर्ण सीखने से संबंधित है। इसके बाद जो उन्होंने अपने मॉडर्न कॉग्निशन थ्योरी में जो बातें कही हैं, इसमें आत्मसात पर अधिक बल दिया जाता है। आत्मसात यानी कि एसिमिलेशन। एसिमिलेशन कहने का मतलब है कि जो शिक्षा दी जा रही है वो शिक्षा को बच्चे कितना अपने में आत्मसात कर रहे हैं, अपने में लागू कर रहे हैं। तो आगे हम लोग चलते हैं David ausubel के सीखने के सिद्धांत की ओर, जो कि 1968 ईस्वी में उन्होंने अपने सीखने के सिद्धांत को बताया था। और सीखने के सिद्धांत में उन्होंने चार प्रकार चार प्रकार के सिद्धांत की चर्चा उन्होंने की है अपने सीखने के सिद्धांत में 1968 ईस्वी में, जिसे हम लोग आधुनिक संज्ञानात्मक सिद्धांत मॉडर्न कॉग्निटिव थ्योरी के नाम से जानते हैं। ये जो चार प्रकार सीखने के जो चार प्रकार हैं वो एक एक करके हम लोग जानते हैं। रट कर सीखना, अर्थपूर्ण सीखना, अभिग्रहण सीखना, अन्वेषण सीखना, यानी rote learning, meaningful learning, recaption learning और डिस्कवरी लर्निंग। आगे चलते हैं। पहला जो रट कर सीखना, इसमें जो बातें उनके द्वारा कही गई है कि दिए गए पाठ या प्रकरण को बिना सोचे समझे हूबहू पुनरुत्पादन कर सीखते हैं। आज और आजकल की शिक्षा पद्धति में रट कर सीखने पर अधिक बल दिया जाता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर हमने यहाँ जो बातें कही हैं कि छोटे बच्चों को पहाड़े टेबल्स याद करवाना, यानी कि मतलब जो हम लोग बोलते हैं छोटे बच्चे उसी का हूबहू हमें रिजल्ट देते हैं। ठीक है, आगे हम लोग चलते हैं। अर्थपूर्ण सीखना, इस तरह का सीखना शिक्षा में विशेष महत्व रखता है। इसमें सीखे जाने वाले सामग्री के सार तत्व यानी कि सब्सटेंस को एक नियम के अनुसार समझकर तथा उसका संबंध गत ज्ञान मतलब पास्ट नॉलेज से जोड़ते हुए सीखा जाता है। यानी कि अर्थपूर्ण सीखने के मतलब जो उनका विचार जो इसमें दिया गया है वो ये है कि नियम के अनुसार सीखना और पास्ट नॉलेज से जोड़ते हुए सीखना। यानी कि अगर हम लोग कुछ शिक्षा दे रहे हैं बच्चों को तो उसमें प्रीवियस नॉलेज के अकॉर्डिंग बच्चे को हम लोग सिखाते हैं तो वो अर्थपूर्ण सीखना कहलाता है। अभिग्रहण सीखना में हम लोग जानते, जान पा रहे हैं इस तरह के सीखना में शिक्षार्थी को सामग्री बोलकर या लिख कर दी जाती है और शिक्षार्थी उन सामग्री को आत्मसात कर लेता है। ठीक है, यानी कि अभिग्रहण सीखना में जो भी प्रकरण है उन्हें हम बोलकर या लिख कर देते हैं और बच्चे उसको समझ पाते हैं। तो अभिग्रहण सीखना भी दो प्रकार से होता है, पहला रट कर रट कर अभिग्रहण सीखना और दूसरा अर्थपूर्ण अभिग्रहण सीखना। आगे हम लोग जो लास्ट है वो अन्वेषण सीखना। इसमें शिक्षार्थी को दी गई सामग्री में से नया संप्रदाय या कोई नया नियम या विचार की खोज कर उसे सीखना होता है। यानी कि जो डिस्कवरी लर्निंग है वो वो कहीं ना कहीं ह्यूरिस्टिक मेथड के नाम से भी इसे हम लोग जानते हैं। तो ह्यूरिस्टिक मेथड में हम ये जानते हैं कि कोई नया नियम या विचार खोज कर अगर हम लोग उसे सीखते हैं तो वो कहीं ना कहीं वो सीखना ज़्यादा ही एक अलग इनोवेशन को प्रदर्शित करता है। तो ausubel महोदय ने इसमें अन्वेषण सीखना में भी दो प्रकार की चर्चा की है, इसमें से अर्थपूर्ण अन्वेषण सीखना और रट कर सीखना। ठीक है, और इसमें जो बातें जो मेन जो फोकस उनका है वो है कि किसी नए नियम या विचार की खोज करना। तो जैसे कि एग्जाम्पल में यहाँ दिया हुआ है, भारत खाली स्थान में आज़ाद हुआ था। इसमें से दोनों ही बातों का इसमें हम लोग को दृश्य नज़र आ रहा है। सबसे पहला तो अर्थपूर्ण अन्वेषण की बातें भी इसमें दिख रही है और रटकर जैसे कि हम लोग किसी को पता होता है कि भारत कब आज़ाद हुआ था तो वो भी इसमें नज़र हम लोग को आ रही है। तो कहीं ना कहीं 1968 ईस्वी में जो David ausubel महोदय ने अपने मॉडर्न कॉग्निटिव थ्योरी के अंतर्गत जो चार प्रकार बताए हैं, वो काफ़ी एक काफ़ी सीखने के सिद्धांत में अहम स्थान रखता है। जिसमें से प्रमुख रूप में चर्चा उन्होंने किया है रटकर सीखना, अर्थपूर्ण सीखना, अभिग्रहण सीखना और अन्वेषण सीखना। तो जो प्रोसेस ऑफ knowing के तहत अगर हम लोग इस पेपर में जानना चाहेंगे कि ausubel का जो प्रोसेस ऑफ knowing का जो थ्योरी है, वो कहीं ना कहीं ausubel के मॉडर्न कॉग्निटिव थ्योरी के अकॉर्डिंग ही जाना जाता है और यही इनका प्रोसेस ऑफ knowing के तहत हम लोग इन्हें जान पाते हैं। तो ausubel का मॉडर्न कॉग्निटिव थ्योरी ही प्रोसेस ऑफ knowing कहलाता है, जिसमें से उन्होंने चार प्रकार बताए हैं, जो आप लोग को यहाँ पर हमने अभी बता ही दिया है।